पर्शिम मंगाल के कोलगता शहर में ट्रेनी डॉक्टर के साथ दुशकर्म के बाद की गई हत्या के विरोध में शनिवार को All India Medical Association और A.R.I.S.T.A. के आवाहन पर राजकी अमरित कौर चिकित साले के चिकचकों ने O.P.D. का वहिशकार किया वहिशकार के दौरान A.K.H. के सभी चिकित सकों ने राजकी अमरित कौर चिकित साले के मुख्य गेट पर संगचन के उपाध्यक्ष डॉक्टर S.S.O.N. के नेते तुमें घटना के निंदा करते हुए कड़ा आख रोज जताया इस दौरान उपस्तिर चिकित सकों ने मृतका को नयाय दिलाने और दुशकर्म के आरोपी को फासी के सजा देने के मांगी शनिवार को OPD बहिशकार के दौरान मानवीय सेवा को सर्वो पर ही रखते हुए अस्पताल के एमर्जनसी में सेवाएं सुचारू रूप से चलती रही पर दौरान वाली गटना के समर्टन में हमने इस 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 का उद्देन से जन्ता की सेवा करना चाते हैं उसके अंदर कुछ लोग इस तरह क्या घटना करके दोनों के लिडेशन्स खराब करना चाते हैं हम प्रसासन से ये करेंगे कि हमारी शुरक्सा हो इस तरह की घटना वापस कुर्णावर्टी नहीं हो दोस्जों को सक से सक सजा मिले और साथ में इस हर्ताल के साथ में हमने इमर्जेंसी और आईपीडी दो सेवाए चलू रखे मानुई दस्पिकों रखते हुए कोलगाता में एक डॉक्टर के साथ हुए दुशकर्म और हत्या की घटना से देश भर में आकरोश फैला हुआ है इस घटना के विरोध में बांसवाला शहर में सर्व समाच मेडिकल स्टूडेंट्स डॉक्टर्स ने एजिट होकर जोरदार प्रदशन किया शहर में विबिन समुदाय के लोगों ने मिलकर रैली निकाली जिसमें महिलाओं विवाओं और बुजर्गों ने बड़ी संख्या में भाग लिया एमजे स्पतार चोराहे के बाहर मृतका की याद में कैनल मार्च आयूजित किया गया जिसमें शहर वालसियों ने नमाकों से शंधांजली अर्पित की विरोध प्रदर्शन के दौरान प्रदर्शन कारियों ने आरोपियों की तुरंद गिरफतारी की मांगी और दोशन को सक्त सक्त दुरा देनी की मांगी इसरेली में शामें लोगों ने कहा कि ऐसे घटनाओं को रोकने के लिए कठोर कदम उठाने के आवशकता है ताकि भवेश में ऐसी घटनाएं ना हूँ हेवानियत से भी ज़्यादा प्रूरता बरत्ते हुए और उसके साथ गलत काम करके उसको इतनी बुरी तरह से मार दिया गया कि शायद ही इंदुस्तान का कोई ऐसा व्यक्ति हो जिसके रोंगते खड़े नहीं हुए होंगे अगर हमने उसके साथ बजले से बजला नहीं लिया या उसको चोराए पर आकर नहीं घसिता तो शायद यह जो इस तरह के जुर्म है वो निरन पर हम जो सुन रहे हैं वो होते चलेंगे और इस पर नयाय नहीं मिलेगा जो इन दिधी के साथ हुआ है वो आगे किसी के साथ भी नहीं है मैं फूस एक लड़की है और मेरी खुत olivamente के साथ बेज़नें के बाहर पढ़ने बजने में बाहर उसको पड़ाई करने बेजने में डर लगता है इसे में केंद्र सरकार पर यह जाती हूँ है इसलिए हमारे देश में ऐसा कानून बनाया जाए कि कोई किसी लड़की के साथ जंदा काम करता है तो उसे बीच चोड़ाई पर खड़ा रखके उसे गोली मार देनी चाहिए जैसा क्या ने देशों में होता है फ्लीज इसके ओपर विचार कीजिए आगे किसी भी बैटी के सा देशा ने यो किसी कोई भी बैटी के जन्म लेने पर दुखी नहीं और खुश हो कि हमारे गर में बैटी पैदा हुई है प्लीज इसके लिए कुछ न कुछ कीजिए वरना हमारे देश के आलत बहुत बुरी हो जाए आठ अगस की रात को फॉलकटा में जो मोबिता की हैवानियत हुई है उसको लेकर युगाओं में बहुत आक्रोश है कि वो अपने वर्कप्लेस कर भी सेफ नहीं है हमें पूजना बंद कर दीजे हमें पूजने की कोई जरूरत नहीं है हमें समानता से जीने का अधिकार दे अब तक इस तरह के बहुत आरे कांड होने हैं बार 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 भी सिकली जो आर्जिक और मेडिकल गोले फोलकता में जो कुछ दिन पहले जो अध्या घांड हुआ है भलक करके बाद एक महीला रेजिडेंट के साथ उसके बेवज में आज ये जना क्रोश रेली की इसमें सभ अब दोक्तर्स ब्रेटिनेटी के साथ साथ जो नसींग ओफिसर्ज और तरा मेडिकल स्टाफ और इससे जुड़े मेडिकल विभाग से जुड़े हुए तमाम जो भी अजिकरी कर्शारी है वो सब ने इस रेली को सफल बनाया अलवर लॉर्स युनिवर्सिटी फीजियो थेरिपी के डॉक्टर और युनिवर्सिटी के चात्रों ने नगली सर्गल से लेकर शहीद समारक तक कैंडल माश निकारा जिसमें सभी चात्र और सिक्षक मौजूद रहे इस दोरान डॉक्टर्स ने महिलाओं और डॉक्टर्स की सुरक्षा विवस्ता मजबूत करने की सरकार से मांगी इस प्रकार के घटना दुबारा से ना हो इसके लिए कोई मजबूत कानूम लाया जाए ताकि महिला और डॉक्टर सुरक्षत रहे उनका कहना है कि अगर सरकार उनकी मांगो को लेकर सीरियस नहीं होती है, कोई कदम नहीं उठाती है, तो हर्तार आगे भी बढ़ाई जा सकती है। इसलिए ही हम लोग यहां खड़े हुए है, क्योंकि जो यह क्राइम हुआ है, वो किसी भी हालत में, किसी भी सिच्वेशन में, हर कंडिशन में निन्दनी हैं, और इसी मुहिम को आगे छिडाते हुए, सभी लोगों के बीच में यह बात रखी गई है, ताकि लोगों के बीच में और जो सरकार बैटी हुए है, चाहे वो कशिम मंगाल हो, चाहे वो सेंटर हो, चाहे स्टेट हो, हर एक मेडिकल प्रोफिशन और हर एक जो समाज वो सब खड़े हुए है, इस जो निन्दनी है, जो कारे हुआ है उसके विरोध में, वोमें सेफ्टी के विहाब पे सब ल कर भी कोलकाता मेडिकल कॉलेज की महिला, रेजिडेंट डॉक्टर के साथ होई दर्बगी और हत्या के मामले में, डॉक्टर्स ने हर साल का विरोत्र दर्शन किया, वहीं अस्पिताल में ओपिडी सेवाई पूर्ण रूप से बंद रखी गए, हाला कि एमर्जंसी सेवाओ को चालू रखा गया, जोसे मरीजों को कोई कठिनाई का सामना ना करना पड़े। और इमेजेंसी सेवाई चालू रखी गई, यह आज सुबह 6 विज़े से, कल सुबह 6 विज़े तक ओपिडी का कारी बेशकार किया जाए गया, धौलपुर जिले में इस मौनसून सीजन में ओसत से अधिक बारिश हो चुकी है, और अभी देड माईना शेश है, जिले में अ दरजन से अधिक कालोनियों के रास्तों पर जल भराव की समस्या बनी हुई है, धौलपुर शेहर से होकर हुजर रहे एनेज 11 बी पर जल भराव बना हुआ है, जल भराव को लेकर युवा कॉंग्रस के कारी करताओं और पदाधिकारियों ने हाईवे पर पानी में नाव च शासन के खिलाव नारे बाजी कर विरोध जताया है, कॉंग्रस कारी करताओं ने बताया के नेज 11 बी पर जल भराव के हालाद बने हुए हैं, चितरिया ताल ओवर्फलो होने की वज़े से हाईवे से पारी पहुँचकर शेहर की तीन दरजन से अधिक कॉलोनियों में घुस का सामना करना पड़ रहा है, स्थानिय लोगों ने प्रिशासन के खिलाफ जमकर नारे बाजी की तस्वीरे धौलपुर से हैं, जहां प्रिशासन के खिलाफ नारे बाजी करते हुए ग्रामीड सड़क पर नाउ लेकर उतर गए देखिए, आज हमारे डौलपुर जिले में जह नगर परशट और डौलपुर का प्रिशासन इतने निकम में है तुका है, कि आज आज आदा डौलपुर पाली में दिल चुका है, जह नेशनल आईवे आईवे, नेशनल आईवे के आला ताहपनों देख रहे हैं, इसमें इ जह नेशनल आईवे के आजाए तो शीन रखनी हो जाया है, एक तरप हमारे जिले के बी एन एस्पी तोर लजा रहे है, सफारी कर रहे है, अच्छी जाथ है, आज कर पाशकी कार करने चाहिए, लेकिन इनके साथ जिन्दी में की जिंदी के साथ खिल्गा ले रहा है, जिनक कोई इंतिजाम नहीं किया जा रहा है आप से कितना परिशानी लोगों से हो रही है आदा गॉल्पर इसमाज के लोगों ने शहीद समारक से लेकर पुराना कटला स्थित तक जुलूस निकाला जिसमें सभी हिंदू लोग शामिल हुए इस मौके पर महंत गंगादास ने बताया कि बांगलादेश में जिस प्रकार से हिंदूओं के साथ हो रहे अत्याचार को लेकर हिंदू समाज में भारी आक्रोश व कि अलवर में सर्व समाज की ओर से जुलूस निकाला गया इस दौरान बांगलादेश में हो रहे खटना को लेकर सर्व समाज की ओर से जुलूस निकाला गया इस दौरान बांगलादेश में बदल रहे परिस्तियों को लेकर सर्व समाज में अधिकारियों को गयापनभी सौपा उन्होंने सरकार को अफगत कराया हैं का कहना है कि हिंदूों पर हो रहे अत्याचार को हिंदू सर्व समाज बरदाश्ट नहीं करेगा हाथों में बैनर लिये, अलवर में हिंदू समाज के लोग सड़कों पर उतराए और जम कर विरोध प्रदर्शन किया प्रदर्शन में भारी संख्या में हिंदू शामिल हुए आज जो ये रेली साइद इस मार्क मार्क से निकल कंपनी बाग से निकालिये और जगनात मंदिर तक और हिंदू में हमारे भारत के हिंदू में आक्रो से जो से कि हमारे जो बंगला देश में हिंदू भाईयों के साथ जो अत्याचार हो रहा है भयंकर अत्याचार हो रहा है जो वीडियो देख रहे हैं सोसल मीडिया के माध्यम से उससे पता चल रहा है कि कितना अत्याचार ये लोग होँ कर रहे हैं तो मेरी भारत सरकार से विशेश कर मांगे कि उन पर सग्यान ले हमारे हिंदूओं को मतलब उनको सुरक्षा प्रदान करवाई जाए अंतर राश्टिय सुरक्षा उनको कराई जाए और यहाँ पर भारत में जितने भी बंगलादेशी हैं यहाँ पर जो गुसे होँए अत्या जाए उनको भी तुरंद भार करे क्योंकि रोगया और बंगलादेशी भारत में भी बहुत संक्या में हैं कई करोडों की शंक्या में यहाँ गुसे पड़े है तो मेरा भारत संक्यार से विशे विनम राग रहे है कि इनको तुरंद भार निकाले और हमारे हिंदूओं की परमपरा रही है कि सर्वे भवंत शुकिनह, सर्वे शंत निरामया, सर्वे भद्रानिपश्वंत माकश्चिक दुख भाग होए जो हमारे शनातनियों का जो एक शुशंकल्प है कि पूरे विश्व में सब जन्षमुदाय, जन्मानस, प्रतेक मानविये का उनका अपनी जो सं संस्कृति है, संसकार है, उनका रक्षा हो, और हमारे शनातनियों का ये उनका उदेश्य है कि जहां कहीं भी हमारे जो सनातन धर्मी प्रेमी है, वो सब का सब को उनके स्वाविमान को उनके संस्कृति संसकार की रक्षा हो मकराना में खान माफियाओं पर कारवाई करने की मांग को लेकर विधायक जाकिर हुसैन ने खानादिकारी को ग्यापन सौपा है विधायक ने पीडिक पक्ष के महिलाओं के साथ पुलिस पर बतसलूकी और घरत वहवार का आरोब भी लगाया है आपको बता दे कि काला नाड़ा शेत की रेवर डूंगरी खान पर चल रहे हैं विवाद को लेकर शनिवार को मकराना विधायक जाकिर हुसैन गैसावत करने ते तो में खान मालिक और अन्या लोगों ने खानादिकारी राजेश डूडी को ग्यापन दिया विधायक ने आरोपियों पर कारवाई करने के मांग की है लंबे समय से काला नाड़ा शेत की रेवर डूंगरी खान पर विवाद चल रहा था जिसको लेकर विधायक जाकिर हुसेन थाना अधिकारी के पास पहुचे उन्होंने थाना अधिकारी को ग्यापन भी सौपा हाला कि विधायक का आरोप है कि इस दोरान उनके साथ मौझूद महिलाओं के साथ पुलिस के ओर से गलत वहवार किया गया है साथ रहेगी अब जो एक इसका वजूद ही नहीं है जो कान मालक यह कहिम साफ और यह समस्या इनकी मां के नाम माइंच है और ये कहता है कि इनके कोई परिवास से मेरे बाप ने इतने पैसे दिये तो उसका कोई पैसे दिये और इसकी साथ से कान काट रहा हूँ इसकी साथ से कान कोई जिसको पैसे दिये तो उसका कोई विट्रेस नहीं है वो ना कुछ उसका लेड़ा देड़ा है वो जिसका दिया वो अठरा साफ के लिए मर गया ना उसका लाइसेंस में ना उसका कुछ टैटल है तो इस तरह से हमने समने मिलके याज यापन देने हैं कस्बे का एक भमाशा परिवार द्वारा ये वाहन अपने दिवंगत माता पिता की आद में सर्व समाज को दिया गया मतुरा रमडे रेती के संथ स्वरूपा नंध जी महराज के सानेध्य में हुए कारिकरम के दौरान दान दाता परिवार के भगवान सहाय टाल वाले सजीव मित्तल और सतीश मित्तल और परिवार के अन्य सदस्यों द्वारा मोक्ष वाहिने को अगरवाल समाज के सानेध्य में स्वर्ग आश्रम सेवा समिती को समर्पत किया जिसके बाद संतों के मौजूदगी के वाहन पर स शम्शान घाट ले जाने और लावारिष शवों के अंतिम संस्कार में सुविधा रहेगी। यूपी की तरशपर उदैपुर में भी अपराधियों के खिलाफ बुल्डोजर अभियान शुरू हो गया है। शुक्रवार को शहर के सूरत पोल थाना शेत्र में चाकुबाजी की वारदात हुई थी जसमें दसवी का छात्र देवराज मोची गम भी रूप से खायल हो गया। फिलाल बच्चे का M.B. हॉस्पिटल में इलाज चल रहा है और इसकी हालत नाजुक बनी हुई है वहीं शनिवार को हमलावर स्टूडेंट के घर से अवैद निर्मान तोड़ा गया। वनविभाग और नगर निगम ने कारवाई शुरू करने से पहले घर की बिजनी कनेक्शन कार दी इसके बाद घर को खाली भी कराया। वनविभाग ने शुक्रवार सुबाही घर खाली करने का नोटेस चारी कर दिया था। लेकिन शनीवार को ही अवैद निर्मान को खटाने का कारी किया गया। गया था जिसको इलाज के लिए इस्पताल में भर्ती कराए गया है फिलहाल चाटर की हालत नाजुब बताई जा रही है अवैद मारवार जंक्षन के भगवान पुरा गाउ में भवर राज सिर्वी नामा क्यूव के घर पर अग्याद चोरों ने चोरी के वारदात को अंजाम दे कर फरार हो गए अग्याद चोरों ने मकान के ताले तोड मकान में रखे सोने चांदी के लाखो रुपए के गहने और नक्दे लेकर फरार हो गए वारदात के समय उक्त परिवार पारिवारिक कारी से बाहर गया हुआ था मकान मालिक के लोटने पर मकान के ताले तूटे देखने पर चोरी के वारदात का पता चला सूचना से मारवार जंक्षन थाना पुलिस मौके पर पहुँची और चोरी स्थल का आवलोकन किया फिलाल पुलिस अग्याद चोरो की तलाश में जुटी हुई है मारवार में चोरों के होसले बुलन नजर आ रहे हैं जहां चोरों ने एक सूने घर को निशाना बनाया घटना को उस वक्त अंजाम दिया गया जब घर में कोई भी मौजूद नहीं था जब मकान मालिक वापस आये तो उन्होंने घर का ताला तूटा हुआ पाया जिसके बाद उन्हें चोरी की वारदात का अंदेशा हुआ मामले की सूचना पुलिस को दी गई जिसके बाद पुलिस ने मामला दर्श कर लिया है और पुलिस चोरों की तलाश में जुट गई है अलवर डीजे नमबर तीन नायाले ने पती की हत्या करने के मामले में महिला को आज जीवन कारावाद की सजा सुनाते हुए 20,000 रुपय का जुर्माना किया है मिली जानकारी के नुसार आपको बता दे कि महिला और उसके पती के भी जगड़ा होने के दौरान पत्नी ने पती की हत्या कर दी थी जुसके शिकायत में तक की मान ने थाने में की थी मामला दैशकर ततकालीन धानादिकारी राम जिलाल मीडा ने इस मामले का नुसंधान किया और नियायाले में चलान पेश किया जहां आज एडीजी कोट तीन नियायधीश नरेट सिंग चौधरी ने आरूपी पूनम को आज इवन कारवास की सजा सुनाते हुए 20,000 का जुर्मान किया है अलवर में एडीजी नमबर तीन नियायले ने पती की हत्या करने के मामले में महिला को सजा सुनाई है कोट की ओर से महिला को आज इवन कारवास और 20,000 रुपै जुर्माने की सजा सुनाई है जानकारी के नुसार महिला और उसके पती के बीच विवाद हो गया विवाद इतना बढ़ गया कि महिला ने अपने पती की हत्या कर दी जिसके बाद पुलिस ने कारवाई करते हुए हत्या की गुथी को सुलजा लिया कोट के आदेश के बाद महिला को गिरफ़तार कर लिया गया है अलवर मित पत्नी ने पती की हत्या कर दी जिसके बाद महिला को आज इवन कारवास की सजा सुनाई गया है इसके साथ ही महिला पर 20,000 रुपए का जुर्माना भी लगाये गया है जानकारी के मताबिक घरेलू विवात के चलते महिला ने पती की हत्या कर दी पुनम नाम की महिला ये खरन जाटाव है फिली दिरवजा का रहने वाला था इसके साथ ये बतोर पत्री पत्री के तरह बुद्व्यार गने स्वाड़ी में प्राइपर नंटे थे ये मजबूरी करता था इसी बात को लेकर इनमें विवाद हुआ तो पत्नी जो खूनम जाटा मुल्जिय में इसने चाहिए कि पेस्पोल के टंटे से सरपे मारी करन के इस बात इस गटना की तयावती जो मर्तक की मा है उसके आने में रिपोर्ट दर्ज दराई कि वियावर शहर के फतेपुरिया दोयम पूनम विहार कॉलोनी सित नदीव शरीवार को एक अधेड व्यक्ति का शव मिलने से शेत्र में संसनी फैल गई नदी में शव होने की जान बाबत सूचना दी शेत्रवासियों की सूचना पर सांकेत नगर थाना पुलिस सिवल डिफेंस की टीम के साथ मौके पर पहुंची मौके पर पहुंची सिविल डिफिंस की टीम ने शेतरवासियों की मदद से कड़ी मशक्कत के बाद शर्फ को नदी से बाहर निकाला नदी से निकाले गए शर्फ की पुलिस ने स्थानी लोगों से शिनास करवाने का प्रयास किया तो मौके पर उस पस्थित लोगों ने मृतक की पहचान पंजाबी जी निवासी 55 वर्षिय के लाश्यंद मौल पूरिया पुत्र के रूप में की मृतक की पहचान हो जाने के बाद सांकेत नगर्थाना पुलस ने मृतक के परिजनों को सूचित कर शव को कबजे में लेकर राज की अमरित को और चिकित साले की मौचरी में पहुचाया है जहांपर परिजनों के ओर से दी गई तहरीर के अधार पर पंचनामा तैयार कर सव का पोस्ट माचम करवाने के बाद शव अंतिम संसकार के лиए परिजनों को सौप दिया गया कि व्यावर में एक व्यक्ति का शव मिलने के बाद इलाके में सनी फैल गई शव देखे जाने के बाद मामली की सूचना पुलिस को दी गई जिसके बाद पुलिस फोर्स के साथ मौके पर पहुंची और कड़ी मश्रक्कत के बाद शव को पाहर निकाला गया कि अधिक पॉन आया था चेटराशी द्वारा कि वहां पाने में तेरते हुए एक बिलास दिख दीए तो पॉन के द्वारा में आप पहुंचा विए तो परसासन को फोन किया पुलिस वाला पूलाएं आप पे उनकी सब्सक्ति चेटराशी मदद से बाद निकला किया और उसम परिजनों ने बताया कि आरोपी बालिका को उसके घर से अगवा कर दुशकर्म की घटना को अंजाम दिया है बालिका की हाला तो देखते हुए उसे महिला चिकित साले में इलाज के लिए भरती कराये गया चार घंटे बीच जाने के बाद भी बालिका को होश नहीं आया वहीं पुलस भी इस पूरे मामले की जाश पर ताल कर रही है और आरोपियों को गेर अफ़तार करने में जुड़ गई है कि OSU गिल 1 भाद को 11 बजे बच्ची को ज़र से अगवर करके लिए और जिसमें इससका मैं जो रोज वो दिनेस नाम का लड़का है उसका गाय h 20 को बाौर Ooh कि किशे करने के बाद में बच्ची ज्यादा बेहोस आवस्ता की थी और ते Alors बेहोस की पिशोड़ के चले गई तभिश्वान से तिक हुस्विटल में दिखाया दिखाने के बाद में बच्ची को ढूर नहीं है और बक्ची को अब हुस्वान नद 마음에 लेकर वेकार शरीर पर कुछ निशान भी है उसके फिलाल के लिए बस इतना ही जल्द हादर होंगे नई अपडेट्स के साथ नमस्कार